तो भाई GTA 6 के आने के बाद में जब गेमर्स ने टेट देखी है 2025 में GTA 6 ओरिजिनल लाँच होने वाला है उसके बाद में काफी गेमर्स थोड़ से परिचान हो चुके है क्योंकि काफी जादा उनको वेट करने को यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पे इस वीडियो में आज सभी लोगों के लिए GTA 6 का गेम आप लोगों के एंडुएट फोन के लिए लियाया हूँ सभी लोग जिनके पास अपके पास अपना जो फोन है उसके अंदर आप GTA 6 को खेल पाओगे लेकिन लेकिन अफकोर्स यह रियल GTA 6 नहीं होने वाला है बर GTA 6 का जो concept का जो पूरा पूरा गेम है वो मैं आप लोगों के लिए लिए लियाया हूँ यहाँ पे इस गेम के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलने वाला है वो सब चीजे में आपको दिखाने वाला हूँ Starting to end वीडियो को देखते लिजिए सबसे पहले हमें देखने के लिए मिलता है गेम का मेन्यू जो की एक्चुल में बहुत ज़ादा अमेजिंग है और GTA 6 का जो यह वाला मेन्यू है यह बहुत ज़ादा रियलस्टिक है यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले में ब वीडियो में देने जा रहा हूं और इस वाले गेम के अंदर आपको क्या के चीजे देखने के लिए मिले की वह में वीडियो के अंदर दिखाने माला हूं इस वीडियो को देखते रीची स्टार्टिक तो एंड जोकि इस वीडियो में आपको दिख जाएगी CTGTA 6 की जो की ह इसना एक और केरेक्टर भी हमें देखने के लिए मिलता है याप इस वाले गेम के अंदर और यहाँ पे केरेक्टर्स के अलावा आपको ग्राफिक्स जो है वो बहुत ज़़ा ओसम यहाँ पे दिये गए है लेकिन एक ट्विस्ट है एक यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आ सक को आप चेंज कर सकते हो उनको मौडिफाय कर सकते हो उनके अपने अपने फोन के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज कर सकते हो so that आप अपने गेम को smoothly चला सको इस वाले गेम के अंदर आपको नहीं सिर्फ और सिर्फ गेम के ग्राफिक्स देखने के लिए मिलेंगे बट गेम का जो experience होगा वो GTA 6 के बराबर होने वाला है GTA 6 के similar होने वाला है क्योंकि सारेitzerizations आपको दे दिये गए है इस वाले गेम के अंदर और इस वाले गेम के अंदर आपको बहुत ज़्यादा realistic time sick देखने के लिए मिलने वाला है, beaches आपको देखने के लिए मिलने वाली है और याप आपको board भी देखने के लिए मिलने वाली है जैसा कि आप देख सकते हो, UI buttons आप देख सकते हो, कुछ different होने वाले, कुछ इस टाइप के UI buttons होने वाले, जैसा कि आप अपने screen पर देख सकते हो, और वाई यह जो gameplay है, यह भी game on budget से ही लिया गया है, तो यह पर आप gameplay देख सकते हो, कितना smooth चल रहा है, FPS भी उपर आप देख स एक नाम के जो emulator है, उसके अदर यह वाला game जो है record हो रहा है, और आपके phone के अंदर भी आप इस वाले game को खेल सकते हो, चाहिए, आपके phone के लिए ही बनाया गया है, यह वाला game है, बट, problem यह है कि यह game बहुत ज़्यादा, जो है, आपका hardware required करता है, यानि कि यह आपका phone का processor बहुत अच्छा होना चाहिए, आपका phone अच्छा होना चाहिए, इस game को चलानी के लिए, और exact specifications बोले, तो आपका phone एकदम like 4GB, around minimum 4GB आपका Android phone होना चाहिए, और उसके अलावा आपके पास एक processor होना चाहिए, अच्छा processor होना चाहिए, stamp dragon वगरे की series वाला phone है, तो आपके बहुत अच्छी बात है, media tech वाले भी phones यूज कर रहे हो, तो no problem चला सकते हो, but make sure कि आपका processor strong हो, so that game को handle कर सेखे, क्योंकि बहुत ज़्यादा strong game हो सकता है, यह वाला game आपके phone में lag करे, आप बहुत ज़्यादा lag करे, आप बहुत ज़्यादा lag कर रहा है, यह पर देख सकते FPS is not that much, आप जितना की आने चाहिए, PC के according भी, मैं यही suggest करूंगा कि यार अगर आप phone में download कर रहे हो, तो आपका phone make sure अच्छा हो, अगर आप अपने phone को, अगर आपका phone अच्छा नहीं है, आप अपने game के अंदर lag देख सकते हो, FPS drop देख सकते हो, यह चीज में आपको पहले further, I would also like to tell you guys कि इस वाले game के अंदर काफी सारे bugs को fix किया गया है, जिहां, bugs को याप इस game के अंदर fix कर दिया गया है, पहले इनके game on budget के जो update है, उनके बहुत जादा glitches हुए थे इस वाले game के, तो यह वाला जो game है, जिहां guys, version 2 आपको provide कर रहा हूं, तो version 2 के अंदर आपको CT आपको देखने के लिए मिल जाएगी, Cards आपको देखने के लिए मिल जाएगी, JTA 6 के theme देखने के लिए मिल जाएगी, तो है आपका menu, which is actually so amazing, guys, मुझे बहुत अच्छा लगा यह वाला जो है, पूरा का पूरा game देख करके, पूरा newly game है यह, आप जाकर ट्राइ कर सकते ह इस वाले game को, and I hope कि ए वीडियो अच्छे लगी होगी, if you like this video, make sure to subscribe the channel, क्योंकि आर सबस्क्राइब करने से, आपको notification आएगा for my new videos, आप active होगे for the new videos, and इसे के साथ में में वीडियो को एंड करता हूँ, thank you so much for watching this video, and make sure, download करने के लिए link in description में है, जाकर कर दावनोड कर सकते So, I am Tuneesh, and signing out